Hello guys, stock market news for earn में आप सभी का स्वागत है। आज है एट्थ ऑफ जुलाई। बात करेंगे IRB infrastructure developers limited के बारे में। चूँकि इस स्टॉक में नया Breakout आने की पूरी संभावनाएं हैं, इसलिए आपको इस स्टॉक को लेकर बहुत ज़्यादा चौकन्ना हो जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर मौका है एक पैसा बनाने का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आज की तारीख में तकरीबन यहाँ पर साढ़े तीन प्रतिशत के लगभग हमने तेज़ी देखी है। तकरीबन यहाँ पे 74 लाख से ज़्यादा क्वांटिटी ट्रेड हुई है, 21 लाख से ज़्यादा क्वांटिटी यहाँ पर डिलीवर हुई है, यानी कि ओवरऑल ट्रेड का तकरीबन उनतीस प्रतिशत से ज़्यादा डिलीवर होता हुआ नजर आया है। अभी भी यहाँ पर सेल में क्वांटिटीज लगी हुई हैं। यहाँ पर जो क्लोजिंग प्राइस देखने के लिए मिल रहा है वो एक सौ सत्रह पॉइंट फिफ्टी के लगभग है। अब यहाँ पर टेक्निकल चार्ट पर चीज़ों को समझने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पर क्या टारगेट हमको देखने के लिए मिल सकता है। तो वीकली चार्ट पर अगर हम देखते हैं तो यहाँ पर आपको सबसे पहले देखना चाहिए वॉल्यूम। देखिए वॉल्यूम सबसे ज़्यादा कहाँ पर बढ़ा था, कौन सी कैंडल पर बढ़ा है, इस चीज़ को आपको यहाँ देखना है। देखिए इस कैंडल पर वॉल्यूम सबसे ज़्यादा था। यहाँ पर देखिएगा एक रेजिस्टेंस मौजूद था जिसको देखिएगा हमारी दूसरी कैंडल ने ब्रेक किया, और यहाँ पे हमको देखिए जो वॉल्यूम देखने के लिए मिल रहे हैं वो लगातार काफ़ी कम थे, लेकिन उस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो ये कैंडल काफ़ी लंबी बनी है और यहाँ पर यानी कि हमारी जो तीसरी कैंडल है ये काफ़ी लंबी बनी है और लेकिन इसका वॉल्यूम थोड़ा हमको कम देखने के लिए मिल रहा है। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एक पैटर्न पूरा बना है जो कि वीकली चार्ट पर आपको देखने के लिए मिलेगा, जो कि डब्लू पैटर्न है। अब देखिए यहाँ पर ये तो बन चुका है और डेफिनेटली अब हम एक रेजिस्टेंस के पास हैं, यानी कि देखिए यहाँ पर एक Breakout आने की पूरी संभावनाएं हैं, इसलिए आपको सबसे ज़्यादा चौकन्ना होने की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पर आपको हमको पहले भी एक रेजिस्टेंस देखने के लिए मिल चुका है और ये हमको कौन से Level पर देखने के लिए मिला है उसको आपको समझना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए 120 एक रेजिस्टेंस है, अगर इसके ऊपर हमारी क्लोजिंग होती है तो हमको एक नया टारगेट देखने के लिए मिल सकता है और वो टारगेट क्या होगा वो मैं आपको भी बताने वाला हूं, लेकिन चीज़ों को आप यहां देख लीजिए जिस तरीके की तेजी यहां पर बनी है, डेफिनेटली ऐसा नहीं होगा कि ये सीधे ऊपर भागता हुआ चला जाएगा, डेफिनेटली आपको दूसरा मौका मिल सकता है यहां पर। और यहां मुझे ऐसा लगता है कि तकरीबन तकरीबन ये 107 के लगभग ये आपको वापस आता हुआ दिखाई पड़ सकता है, जो कि आपके लिए होगी एक अपॉर्चुनिटी खरीदारी करने के लिए और आपको फिर से यहां से एक अच्छा खासा मुनाफा बनाने के लिए मिल सकता है। तकरीबन तकरीबन यहां पे अगर बात करी जाए तो आप चवालीस रुपए कमा सकते हैं इस स्टॉक में। तो यहां पर चलते हैं वनडे के चार्ट पर। वनडे के चार्ट पर क्या सिचुएशन है जरा उसको देख लेते हैं। तो यहां पर देखिएगा आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इस तरीके के वॉल्यूम्स हमारे किस तरीके से बढ़े हैं, आप खुद इस चीज़ को यहाँ पर नोटिस कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर इसने सबसे ज़्यादा समय लगाया था, यानी कि देखिएगा यहाँ पर आपको समझना होगा कि इसका सपोर्ट कहाँ पर है। तो देखिए इसका सपोर्ट तकरीबन 107 के लगभग है, यानी कि अगर ये नीचे की तरफ आता है इस रेजिस्टेंस से, चूंकि अब ये अपने रेजिस्टेंस के आसपास है, आज की तारीख में हम देख चुके हैं जो कि 120 इसका एक रेजिस्टेंस था, उससे नीचे ही नीचे ये यहाँ पर ट्रेड हुआ और उसके बाद देखिएगा यहाँ पर बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ हैं कि ये थोड़ा सा समय यहाँ पर इस रेजिस्टेंस के आसपास बिताए। लेकिन देखिए यहाँ पर अगर ये निकल जाता है इसको तोड़कर 120 के ऊपर वन डे की कैंडल पर, देखिए एक चीज़ का ध्यान रखिए, जब भी मैं बोलता हूं कि इस लेवल के ऊपर निकले इसका मतलब है वन डे की कैंडल की मैं बात कर रहा हूं। आप इंट्राडे मत समझ लीजिए, इंट्राडे में कोई भी स्टॉक भाग सकता है, लेकिन अगर क्लोजिंग हमारी कैंडल की 120 के ऊपर होती है तो डेफिनेटली हमको जो टारगेट देखने के लिए मिलेगा वो 137 का होगा। अब यहाँ पर देखिएगा अगर इसमें गिरावट आती है और ये 107 के लगभग आता है तो यहाँ पर आप 107 पर इसको पकड़ सकते हैं या आपको एक सौ सैंतीस रुपये तक जाता हुआ दिखाई पड़ सकता है। जिस तरीके की वॉल्यूम्स यहाँ पर बढ़ी है वनडे के चार्ट पर, इससे देखने से साफ-साफ लगता है ये ऊपर ही जाएगा। लेकिन अगर आप अभी एकदम जल्दबाजी में 117 पे ही खरीद लेंगे या 118 पे खरीद लेंगे तो आपको यहाँ नुकसान हो सकता है। या तो आप 120 के ऊपर इसे पकड़ें और या फिर ये अगर नीचे की तरफ आता है तो 107 पर इसको पकड़ें, तो वहां से घूमता हुआ दिखाई पड़ सकता है। अब इन सब चीज़ों को आप ध्यान से समझ के अपने आप यहाँ पर एक पोजीशन बना सकते हैं, चाहे आप तो 120 के ऊपर खरीदिए या फिर देखिएगा 107 के लगभग खरीदिए, क्योंकि यहीं पर देखिएगा उस ये अगर इसमें गिरावट आती है तो ये यहाँ पर 107 के लगभग आ सकता है। बहरहाल आप अगर बिल्कुल सेफ जोन में खेलना चाहते हैं तो आप 120 के ऊपर इसे पकड़ें, वो भी तब जब वनडे की कैंडल क्लोज हो एक सौ बीस रुपए के ऊपर, तब इसमें पूरी संभावनाएं है कि ये एक सौ सैंतीस रुपए के लगभग जाएगा, तो वो आपका यहाँ पर एक टारगेट हो सकता है। क्योंकि इसने पूरी तरीके से अपना डब्लू पैटर्न बना लिया है तो यहाँ पर आपको इस चीज़ के बारे में समझ होनी चाहिए कि यहाँ पर बुल्स काफ़ी ज़्यादा हावी हैं इस स्टॉक में। तो चलिए इसी के साथ मैं वीडियो को यहीं पे खत्म करता हूँ। आपसे मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में। चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो में कुछ भी इन्फॉर्मेटिव अच्छा लाइक कर दीजिए और फिर का करना मत भूलेगा। चलिए थैंक यू.